हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा सातवीं जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर ट्वेल्व समझाऊँगी, जिसकी डेट है मेरे पास थर्ड सितंबर 2021। आज की वर्कशीट में हम दशमलव संख्याओं में गुना करना सीखेंगे। देखो वैसे तो हमें गुना करना आता है, आता है ना। अगर मैं आपसे बोलूँ फोर इंटू फाइव कितना होता है तो आप कहोगे ट्वेंटी, फोर्टी इंटू फिफ्टी बोलूँ तो आप कहोगे टू थाउजेंड। आता है आपको गुना करना, लेकिन दशमलव संख्याओं में कैसे गुना करें? बहुत आसान है। जब गुना करना आता है तो दशमलव में भी आसानी से हो जाएगा, सेम वही तरीका लगाना है। चलिए देखते हैं यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है। आइए याद करते हैं, यदि बेला को 1.5 किलो संतरे 50.50 प्रति किलोग्राम की दर से खरीदने हो तो उसे कितने पैसे देने होंगे। देखो एक लड़की है यहाँ बेला, अगर उसे 1.5 केजी संतरे खरीदने हैं और एक किलो का जो कॉस्ट है, प्राइस है, कितनी कीमत है एक किलो की, वो है 50.50, तो बताओ वो कितने पैसे देगी। तो इसका मतलब वो डेढ़ किलो के लिए कितना देगी? डेढ़ किलो को 1.5 को आप 50.50 से इंटू करोगे तभी तो पता चलेगा वो कितना पे करेगी। तो चलो इंटू करके देख लेते हैं यहाँ पर कैसे करेंगे। तो इसका मतलब मैं यहाँ पर 1.5 को 50.50 से क्या करने वाली हूँ, इंटू करने वाली हूँ। अब बिल्कुल ध्यान से समझिएगा इंटू करेंगे कैसे। देखो आप ऐसा करो, अभी थोड़ी देर के लिए ना दशमलव को भूल जाओ, ठीक है, और मान लो कि ये ये लिखा हुआ है 50 इंटू फाइव जीरो फाइव जीरो, अब तो आप गुना कर सकते हो। चलो तो फिर आप गुना कर लेते हैं जब हम कर सकते हैं तो। तो फाइव जीरो जा जीरो, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर टू आ गया, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, then one zero जा जीरो, वन फाइव जा फाइव, वन जीरो जा जीरो, वन फाइव जा फाइव, तो जीरो फाइव सेवन फाइव सेवन, तो आपका आंसर आ गया यहाँ पर सेवन फाइव सेवन जीरो। अब बात आती है इसमें दशमलव तो है ही नहीं, बिल्कुल। अब हम दशमलव इसमें लगाएंगे, कैसे लगाएंगे वो देखो। दशमलव के बाद एक संख्या यहाँ है और दो संख्या यहाँ है, तो कुल मिला के तीन संख्या हो गई है दशमलव के बाद। अब जो आपका उत्तर आया ना उसमें पीछे से देखो, एक दो तीन छोड़ दो और यहाँ लगा दो दशमलव, ये आपका आंसर। देख लो कितना आसान है दशमलव में गुना करना। तो जैसे गुना आपने सीखा हुआ है सेम वही गुना करना है, बस गुना करने के बाद दशमलव सही स्थान पे लगाना है। क्लियर? तो इसका आंसर हमें यहाँ पर दिया होगा कहीं ना कहीं, अगर हम देखें तो ये रहा, हो रहा है मैच, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर हमारे को एक और गुना करने के लिए दिया 1.5 को 25 से, तो ये भी बहुत आसान है। 1.5 को 25 से करना है। थोड़ी देर के लिए दशमलव को भूल जाते हैं, 15 और 25 को क्या करते हैं, गुना कर देते हैं। तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जा फाइव प्लस टू सेवन, टू फाइव जा टेन, टू वन जा टू प्लस वन थ्री, तो थ्री सेवेंटी फाइव आ गया। अब थ्री सेवेंटी फाइव तो आ गया, अब दशमलव को वापसी याद कर लो जरा। तो दशमलव के बाद एक संख्या है यहाँ पर, तो पीछे से एक संख्या छोड़ो और दशमलव लगा दो। इसका मतलब थर्टी सेवन पॉइंट फाइव आपका आंसर आ गया।
क्लियर है ना आसान? चलिए अब आगे देखते हैं, यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है। अब अगर आपको दशमलव संख्याओं को टेन, हंड्रेड, थाउजेंड इन संख्याओं से गुना करना हो तो और भी आसान तरीका है। जैसे अगर उदाहरण के तौर पे हम यहाँ ले लेते हैं 1.78 को मान लो 10 से गुना करना है, तो देखो सिर्फ ये देखो कि यहाँ पर कितनी जीरो है, 10 में एक जीरो है, तो इस दशमलव को आप क्या करो, एक स्थान आगे ले आओ, तो आपका आंसर आ जाएगा 17.8। मान लो अगर यहाँ पर दो जीरो होती, 100 है तो दो जीरो है, तो आप इस दशमलव स्थान को दो संख्या आगे ले जाओ, तो आपका आंसर आ जाएगा 175 पॉइंट, मतलब दशमलव कुछ नहीं है तो आगे जीरो लगा दो। अब मान लो कि यहाँ पर आपको 1.78 को 1000 से करना होता, तीन जीरो है, लेकिन तीन स्थान आगे लेके कैसे जाऊं, दशमलव के बाद तो है ही दो संख्या, कोई बात नहीं, दो संख्या है तो बाकी की संख्या हम खुद से बना लेते हैं जीरो लेके, जो कि हम बना सकते हैं। ठीक है, अब तीन जीरो है, तीन इसको आगे ले जाओ, एक दो तीन, तो फाइनली आपका आंसर 1780.0 आ गया, ये दशमलव तीन स्थान आगे चला गया। क्लियर? तो कभी भी किसी भी दशमलव संख्याओं को टेन, हंड्रेड, थाउजेंड इनसे गुना करना हो तो ये शॉर्टकट तरीका लगाना है। ठीक है, चलिए अभी हम आगे देखते हैं, ये तो हमने कर ही लिया। चलो अब हम यहाँ पर देखते हैं, यहाँ आपसे क्या कह रहा है, अभ्यास करें और एक गेम दे रखा है। पहले अभ्यास करें वाले क्वेश्चंस कर लेते हैं। फर्स्ट में कह रहा है एट मल्टीप्लाई फोर पॉइंट सिक्स, तो क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पर करते हैं, एट मल्टीप्लाई फोर पॉइंट सिक्स, दशमलव को भूल जाते हैं थोड़ी देर को, 46 को 8 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, सिक्स एट जा फोर्टी एट हो गया, ठीक है, फोर एट जा थर्टी टू, थर्टी टू में फोर प्लस करोगे तो थर्टी सिक्स आ जाएगा, तो इसका मतलब आपका आंसर आ गया थ्री सिक्सटी एट। दशमलव वापसी याद कर लो, दशमलव के बाद एक संख्या थी, एक संख्या छोड़ के मैंने यहाँ पर दशमलव लगा दिया। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, 0.05 को 7 से इंटू करना है, तो दशमलव भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, फाइव सेवन जा होता है आपके पास थर्टी फाइव, थर्टी फाइव लिख दिया। दशमलव के बाद यहाँ दो संख्या है, यहाँ पीछे से दो संख्या छोड़ी और दशमलव लगा दिया, इसके आगे कुछ नहीं है तो हमने जीरो लगा दिया। क्लियर था ना आसान? चलिए नेक्स्ट है zero point one into fifty one point seven, दशमलव भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, वन को फाइव वन सेवन से इंटू करोगे तो फाइव वन सेवन ही आएगा, क्योंकि वन को किसी भी संख्या से गुना करो वही संख्या आती है। अब दशमलव कैसे लगाएंगे, एक संख्या यहाँ है और एक संख्या यहाँ है, दो संख्या है, तो पीछे से दो संख्या छोड़ो और दशमलव लगा दो। क्लियर? ठीक है, चलिए फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। वन वन टू को क्या करना है, जीरो पॉइंट वन फाइव से इंटू करना है।
ज़ीरो पॉइंट वन फाइव। दशमलव भूल जाओ थोड़ी देर के लिए। वन वन टू को हम क्या करते हैं, फिफ्टीन से क्या करते हैं, गुना कर देते हैं। तो फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव प्लस वन सिक्स और फाइव वन जा फाइव, वन टू जा टू, वन वन जा वन, वन वन जा वन, तो zero six plus two eight, five plus one six और वन। तो फाइनली आपका आंसर कितना आ गया, वन सिक्स एट जीरो आ गया। अब दशमलव देखो, एक संख्या यहाँ है, दो संख्या यहाँ है, तीन संख्या हो गई, पीछे से तीन संख्या छोड़ो और दशमलव लगा दो, तो ये आपका आंसर। ठीक है, चलिए फिर करते हैं नेक्स्ट फिफ्थ। कह रहा है आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करो जिसकी लंबाई है 5.7 और चौड़ाई है 3। क्षेत्रफल निकालना है, लंबाई चौड़ाई दोनों ही दे रखी है, तो पहले हम अपना सूत्र लिख लेते हैं यहाँ। तो क्षेत्रफल किसका निकालना है, आयत का। उसका सूत्र होता है एल इंटू बी, लंबाई को चौड़ाई से गुना करना। तो 5.7 और 3 है, दशमलव भूल जाओ, गुना कर दो पहले 57 को 3 से। ठीक है, दशमलव के बाद एक संख्या है, पीछे से एक संख्या छोड़ी और दशमलव लगा दिया और सेंटीमीटर स्क्वायर, ये मेरा क्षेत्रफल निकल के आ गया। क्लियर। चलिए अब जो एक गेम दे रखा है वो देखते हैं। उससे पहले एक छोटा सा क्वेश्चन, होमवर्क क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर दे देती हूँ। ठीक है, आप मुझे कमेंट करके आंसर जरूर दीजिएगा, बहुत आसान है। 4.92 को 10 से इंटू करके बताना है। जल्दी से वीडियो को पॉज कर दीजिए, फटाफट से इसका आंसर निकाल के एक बार कमेंट कर दीजिए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो साथ साथ लाइक बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, चलिए करते हैं हम अपना, क्या है ये गेम है एक, देखते हैं क्या खेल है। आपको अच्छा गुना कर करके लिखना है। सबसे पहले इसको लिखते हैं, ये आसान है। 2.5 को 10 से गुना करना है, बहुत आसान। अभी मैंने बताया टेन हंड्रेड थाउजेंड में क्या करना होता है, सिर्फ दशमलव आगे खिसकाना होता है। एक जीरो है, एक संख्या आगे खिसका दो तो 25 पॉइंट आ गया। अब यहाँ पर जीरो लगा दो। ठीक है, अब इसको 100 से भी करना है तो 2.5 को 100 से करना है, तो दो संख्या आगे खिसकाना है। पहले संख्या बना लो खुद से, अब दो संख्या आगे खिसकाओ, वन टू, तो कितना आ जाएगा 250 और पॉइंट में जीरो आ गया। ठीक है, उसके बाद ये करते हैं 5 को 2.5 से करना है, तो ऐसा करते हैं 25 को 5 से कर लेते हैं, तो 5 5 जा 25, 5 2 जा 10 और एक 12, तो आंसर आ गया 125। दशमलव के बाद एक संख्या है, एक संख्या छोड़ के दशमलव लगा दिया। ठीक है, फिर 2.5 को क्या करना है, 2.5 से करना है, तो दशमलव भूल जाते हैं, 25 को 25 से कर लेते हैं, तो वो आता है हमारा 625 मल्टीप्लाई करके। दशमलव के बाद एक संख्या यहाँ है और एक संख्या यहाँ है, पीछे से दो संख्या छोड़ी और दशमलव लगा दिया। क्लियर। ये थी हमारी आसान सी वर्कशीट जिसमें हमने दशमलव में गुना करना सीखा है। ठीक है, चलिए होमवर्क क्वेश्चन का आंसर देना मत भूलिएगा। नेक्स्ट वर्कशीट अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.